हेलो दोस्तों, welcome back to the channel Horizon Classes. So दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम final accounts of sole trading concern chapter का Part 4 देखेंगे दोस्तों। और आज की इस वीडियो में पूरा फुल Format हम डिस्कस करेंगे दोस्तों। ये Format होगा non manufacturing कंपनीज के लिए दोस्तों। सो non manufacturing कंपनीज का Format हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। Non manufacturing कंपनीज में तीन अकाउंट्स बनते हैं दोस्तों। फर्स्ट होता है Trading Account, सेकंड होता है profit and loss account, third होता है Balance Sheet. पिछले दो वीडियोस में हमने Trading Account और Profit and Loss Account का पूरा Format देख लिया था। बच गया बोले तो Balance Sheet ही बच गया है दोस्तों। लेकिन मैं क्या करूंगा, पहले दोनों Format दे के ही Balance Sheet का Format कवर करूंगा दोस्तों। सो चलिए दोस्तों, हमारे वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों हम पहले ये हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कॉन्सेप्ट समझा देता हूं कि इस चैप्टर में हमें क्या करना है। मैंने जैसे चैप्टर स्टार्ट करने से पहले इंट्रोडक्शन पार्ट में समझा दिया था दोस्तों, हमें इस चैप्टर में दो फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनानी है। पहला फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है non manufacturing कंपनीज का एंड दूसरा फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाना है manufacturing कंपनीज का। Manufacturing कंपनीज का हम बाद में करेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में non manufacturing कंपनीज का हम पूरा Format देखने वाले हैं। अब ये non manufacturing कंपनीज क्या होता है? Non manufacturing कंपनीज ने ऐसे कंपनीज जो अपनी कंपनी में प्रोडक्शन प्रोसेस नहीं करते, मैन्युफैक्चरिंग नहीं करते। इनका मेन काम क्या होता है? सप्लायर के पास से स्टॉक लाना, गुड्स लाना और प्रॉफिट के मोटिव से कस्टमर को वो गुड्स बेचना। सो इनका मेन काम यही होता है दोस्तों। सो non manufacturing कंपनीज दोस्तों तीन अकाउंट्स मेंटेन करती है। पहला होता है Trading Account, सेकंड होता है profit and loss account, third होता है balance sheet. Trading account and profit and loss account का कॉन्सेप्ट हमने Format के साथ, Problem के साथ पिछले दो वीडियोस में कर दिया था दोस्तों। Balance Sheet का आपको सेपरेट Problem नहीं पूछेगा 5 मार्क्स में या तो फिर 6 मार्क्स में, आपको सिर्फ इसमें मैं Format समझा दे रहा हूं और कल की वीडियो से हम बड़े प्रॉब्लम्स करना स्टार्ट कर देंगे दोस्तों। जैसे मैंने कहा दोस्तों, आज की इस वीडियो में पूरा कॉन्सेप्ट मैं समझा रहा हूं, पूरा Format समझाने वाला हूं। So trading account and profit and loss account का भी सिंपल सिंपल Format के साथ मैं आपको वीडियो बताऊंगा। अगर आपको डिटेल चाहिए तो आप लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियोस में जाकर देख सकते हैं दोस्तों। चलिए पहले Trading Account के बारे में बात करते हैं। चलिए दोस्तों पहले Trading Account के बारे में बात करते हैं। Trading Account कंपनी वाले बनाते हैं ये पता लगाने के लिए कि कंपनी का total cost of goods sold कितना है, ये जानने के लिए कंपनी वाले Trading Account बनाए जाते हैं दोस्तों। अब Trading Account में मेन क्या आता है सर, आपके स्क्रीन के ऊपर Format भी दिख रहा होगा दोस्तों। Format में आप डिटेल देख सकते हैं। इसमें आता है पहले opening stock and closing stock. Opening stock यानी एक साल स्टार्ट होने से पहले कंपनी के पास टोटल स्टॉक कितना है और एक साल एंड होने के बाद कंपनी के पास टोटल स्टॉक कितना बचा है, यह क्लोजिंग स्टॉक में बताते हो दोस्तों। सो कंपनी ने एक साल में कितने परचेजेस किए और कंपनी वाले ने एक साल में कितना सेल्स किया है, ये सारा आप Trading Account में बताते हो दोस्तों। और साथ ही साथ कंपनी ये Trading Account में एक्सपेंसेस आते हैं, जैसे कंपनी को सप्लायर के पास से कंपनी तक लाने के लिए टोटल कॉस्ट कितना लगा, जैसे transportation cost, टैक्सेस हो गए, शिपिंग कॉस्ट हो गए, ये सारा कॉस्ट आते हैं आपको दोस्तों Trading Account में। हमेशा याद रख लीजिए Trading Account में ये सारे चीजें आते हैं। अब Trading Account को भी आपको ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस पता करना होता है। ये आप कैसे करते हो दोस्तों, दोनों साइड के आप अमाउंट निकालते हो। अगर क्रेडिट साइड का ज्यादा आ रहा है, डेबिट साइड का कम आ रहा है, तो समझ लीजिए आपको ग्रॉस प्रॉफिट आएगा। अगर आपका डेबिट साइड का ज्यादा आ रहा है, ग्रॉस क्रेडिट साइड का कम आ रहा है, तो आपको ग्रॉस लॉस आता है दोस्तों। ये था दोस्तों हमारा Trading Account का पूरा कॉन्सेप्ट। दोस्तों हमारा सेकेंड अकाउंट बनेगा Profit and Loss Account. नाम से ही इंडिकेट हो रहा है Profit and Loss, यानी कंपनी को फायदा हो रहा है, कंपनी को लॉस हो रहा है, ये पता करने के लिए हम Profit and Loss Account बनाते हैं दोस्तों। इसमें भी आपको चार कॉलम्स दिख रहे होंगे, एक होगा आपको दो पर्टिकुलर्स के हैं, दो अमाउंट्स के हैं। जो आपके लेफ्ट साइड रहता है वो डेबिट का कॉलम रहता है और जो आपके राइट साइड रहता है वो क्रेडिट का कॉलम रहता है। डेबिट साइड में हमेशा एक्सपेंसेस आते हैं और क्रेडिट साइड में हमेशा इनकम्स आते हैं दोस्तों। एक बात गौर कर लीजिए, जो Trading Account में हमने ग्रॉस प्रॉफिट या तो फिर ग्रॉस लॉस फाइंड आउट किया था, वो अमाउंट आपके यहां पर ट्रांसफर होता है। अगर Trading Account में ग्रॉस प्रॉफिट आया था तो वो क्रेडिट साइड डायरेक्ट जाएगा ग्रॉस प्रॉफिट, अगर वहां पर ग्रॉस लॉस आया था तो ग्रॉस लॉस अमाउंट डायरेक्ट यहां पर डेबिट साइड में चला जाएगा दोस्तों। ये हो गया हमारा ग्रॉस प्रॉफिट और ग्रॉस लॉस का कॉन्सेप्ट। अब यहां पर देख लीजिए दोस्तों, सारे आपके डेबिट साइड सारे एक्सपेंस आते हैं। एक्सपेंसेस कौन से आते हैं, मतलब कंपनी में जो ऑफिस ऑपरेट करने के लिए एडमिनिस्ट्रेशन एक्सपेंसेस और साथ ही साथ प्रोडक्ट सेल करने में, प्रोडक्ट की मार्केटिंग करने में जितने भी एक्सपेंस आते हैं वो सारे आपके डेबिट साइड एक्सपेंसेस में आएंगे दोस्तों। और कंपनी को जो भी इनकम्स होते हैं, कंपनी कहां पे भी इन्वेस्टमेंट करी वो पैसा आ रहा है, जो कुछ भी इनकम्स हो रहा है वो सारे इनकम्स दोस्तों आपके, वो सारे दोस्तों आपके क्रेडिट साइड आते हैं दोस्तों। ये हो गया दोस्तों हमारा concept profit and loss account का। लेकिन आपको ये जानना है कि कंपनी को प्रॉफिट आ रहा है, कंपनी को लॉस आ रहा है, ये जानना होता है main profit and loss account में। इसको जानने के लिए दोनों साइड के आपको अमाउंट्स टैली करने होते हैं। अगर आपका क्रेडिट साइड का ज्यादा आ रहा है, डेबिट साइड का कम आ रहा है, तो समझ लीजिए कंपनी प्रॉफिट में, यानी इनकम ज्यादा है एक्सपेंसेस कम है, तो समझ लीजिए कंपनी प्रॉफिट में है। अगर आपका डेबिट साइड का ज्यादा आ रहा है, क्रेडिट साइड का कम आ रहा है, तो आपको कंपनी को नेट लॉस आएगा दोस्तों। यानी नेट लॉस का मतलब होता है इनकम्स कम है और एक्सपेंसेस ज्यादा है, समझ लीजिए आपके कंपनी में दोस्तों। यहां पर आपको नेट प्रॉफिट और नेट लॉस मिल गए दोस्तों। ये नेट प्रॉफिट या तो फिर नेट लॉस आपके Balance Sheet में ट्रांसफर होते हैं दोस्तों। वो कैसे करना चलिए देखते हैं।
इसके बाद दोस्तों
तो हमारा थर्ड अकाउंट है Balance Sheet. Balance Sheet ही हमें आज के इस वीडियो में डिटेल देखना है, क्योंकि trading account and PNL account हमने चुप ऊपर ऊपर से देखा, क्योंकि हमने पिछले दो वीडियोस में उसका डिटेल कॉन्सेप्ट देखा था। लेकिन Balance Sheet आज के लिए हमारा नया कॉन्सेप्ट रहेगा। Balance Sheet क्यों बनाई जाती है ना, कंपनी के पास टोटल एसेट्स कितने हैं, टोटल लायबिलिटीज कितने हैं, ये जानने के लिए कंपनी वाले क्या करते हैं, Balance Sheet बनाते हैं। अब ये एसेट्स और लायबिलिटीज क्या रहा है सर? एसेट्स का मतलब कंपनी किस किस चीज की ओनर है, कंपनी के पास क्या क्या है, ये जानने के लिए एसेट्स बनाते हैं। एसेट्स का मेन काम होता है ना कंपनी का ओनर, कंपनी किस चीज की ओनर है, जैसे लैंड हो गया, बिल्डिंग हो गया, मशीनरी हो गया, फर्नीचर हो गया, इसकी ओनर मेन कंपनी होती है जो आप एसेट साइड में बनाते हो, बताते हो। लायबिलिटीज यानी कंपनी को टोटल खर्चा कितना है, कंपनी को टोटल कितना बाहर वालों को पे करना है, ये सारा दोस्तों आप लायबिलिटी साइड में दिखाते हो।
सो चलिए देख लेते हैं। Format में आपको चार कॉलम्स दिख रहे होंगे। फर्स्ट कॉलम है आपका लायबिलिटीज का, सेकंड कॉलम लायबिलिटीज का अमाउंट आएगा, थर्ड कॉलम में आपका एसेट्स रहेगा और एसेट्स का कॉलम, एसेट्स का अमाउंट आपको फोर्थ कॉलम अमाउंट में आपको बताना रहते हैं दोस्तों। सो पहले हम लायबिलिटी साइड की बात करेंगे, उसके बाद हम एसेट साइड हम बढ़ेंगे दोस्तों। लायबिलिटीज में फर्स्ट आएगा दोस्तों कैपिटल का ओपनिंग बैलेंस, यानी कैपिटल टोटल कंपनी में टोटल ओनर ने पैसे कितने लगाए हैं पहले पहले उस कंपनी को चलाने के लिए, वो आप कैपिटल में बताते हो दोस्तों। उसमें देखिए ऐड और माइनस का कुछ कॉन्सेप्ट दिया गया है। जो हमने Profit and Loss Account में नेट प्रॉफिट या तो फिर नेट लॉस कॉन्सेप्ट आया था, वो Profit and Loss Account में वो यहाँ पर ट्रांसफर होता है दोस्तों Balance Sheet में, वही अमाउंट ट्रांसफर होता है। अगर समझ लीजिए Profit and Loss Account में नेट प्रॉफिट आया तो वो यहाँ पर ऐड होगा, अगर नेट लॉस आया तो वो यहाँ पर माइनस होगा दोस्तों। अगर आपके क्वेश्चन में कुछ ड्राइंग्स का कुछ अमाउंट दिया गया है तो ड्राइंग्स का कुछ अमाउंट दिया गया तो ड्राइंग्स आपका माइनस होता है दोस्तों Balance Sheet में, कैपिटल में। आपने जो भी ऐड करना था ऐड कर लिया, जो माइनस करना था माइनस कर लिया, तो आपको यहाँ पर टोटल कैपिटल का अमाउंट मिल जाएगा। वो कैपिटल का अमाउंट आप आउटर कॉलम में लिख दीजिए दोस्तों। अब नीचे आ जाइए, नीचे आपको लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज है, इन्हें लंबे समय के लिए जो लायबिलिटीज कंपनी ने ली है पे करना है, जिसमें फर्स्ट आता है लोन। लोन जो कंपनी ने लिया है कहां से भी ले सकती है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, बैंक से, जो भी लोन है लॉन्ग टर्म का वो आप अमाउंट लिख दीजिए। उसके बाद आएंगे दोस्तों करंट लायबिलिटीज। करंट लायबिलिटीज है ना ऐसे लायबिलिटीज जो आपको शॉर्ट पीरियड के अंदर पे करना होता है दोस्तों, जो आपको कन्वर्ट करना होता है कैश में। जिसमें फर्स्ट है income received in advance. Income received in advance भी हमारे लिए लायबिलिटीज होता है दोस्तों, यानी एडवांस में ही इनकम मिल गया, जो इनकम अगले साल या तो फिर नेक्स्ट पीरियड में मिलना होता है वो अभी पीरियड में मिल गया तो वो आपके लायबिलिटी होगा, वो यहाँ पर आप लिख दीजिए अमाउंट। उसके बाद है सन्ड्री क्रेडिटर्स। सन्ड्री क्रेडिटर्स यानी जो आपके सप्लायर के पास से आपने स्टॉक उधारी पे लिया है उसको पे करना होता है, उसे हम कहते हैं सन्ड्री क्रेडिटर्स दोस्तों। उसके बाद आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है, जो एक्सपेंसेस आपको पे करना होता है लेकिन अभी तक आपने पे नहीं किया तो वो कंपनी के लिए आउटस्टैंडिंग होता है, सो सारे जो भी आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस है वो सारे यहाँ पर आएंगे दोस्तों। उसके बाद बिल्स पेएबल। बिल्स पेएबल यानी कुछ भी आपने उधारी पे पैसे लिए हैं बिल देके। अब जैसे एग्जांपल के तौर पर आप किसी के पास से पैसे लेते हो बॉन्ड इशू करके, सो कंपनी भी यहाँ पर पैसे लेती है बिल्स देके, सो जितना भी बिल्स का अमाउंट होता है वो बिल्स पेएबल में आता है। बिल्स पेएबल का जितना भी अमाउंट है वो आपके लायबिलिटी साइड आएगा दोस्तों। उसके बाद लास्ट है बैंक ओवरड्राफ्ट। बैंक ओवरड्राफ्ट में दोस्तों जो भी आपने बैंक से लोन लिया है वो सारा बैंक ओवरड्राफ्ट का जो भी अमाउंट है वो आप यहाँ पर लायबिलिटी साइड लिख दीजिए दोस्तों। यहाँ पर हमने क्या देखा, पूरा ला-, पूरा हमने लायबिलिटीज में क्या क्या था, फर्स्ट आता है कैपिटल, उसके बाद सारे आते हैं आपके लायबिलिटीज अभी तक हमने देखा दोस्तों। अब आ जाइए हमारे एसेट साइड। एसेट साइड में क्या क्या आता है पहले देखते हैं, जिसमें फर्स्ट है दोस्तों फिक्स्ड एसेट्स। फिक्स्ड एसेट में क्या क्या आता है देखते हैं। उसमें आता है फर्स्ट गुडविल। गुडविल यानी कंपनी का प्रेस्टीज, जो कंपनी कमाती है सालों साल अच्छी क्वालिटी के गुड्स या तो फिर अच्छी क्वालिटी के प्रोडक्ट्स बेचते हैं, वो सारा गुडविल आपने कितना कमाया गुडविल का अमाउंट दिया जाता है, गुडविल लिख दीजिए। उसके बाद कंपनी के पास कितने लैंड है, कंपनी के पास कितना बिल्डिंग है, प्लांट और मशीनरी कितना है वो लिख दीजिए, फर्नीचर कंपनी के नाम पे कितना है, फिक्सचर कंपनी के नाम पे कितना है, ये सारे एसेट्स के नाम पे आते हैं, वो एसेट्स आप लिख दीजिए दोस्तों। उसका कंपनी ने कहीं पे कुछ इन्वेस्टमेंट किया है, कितने का इन्वेस्टमेंट किया है वो भी यहाँ पर लिख दीजिए। ये सारे हो गए फिक्स्ड एसेट्स। अब नीचे है दोस्तों आपके सारे करंट एसेट्स। करंट एसेट्स यानी जो एसेट्स आप बेच के इजीली कैश में कन्वर्ट कर सकते हो, जिसमें फर्स्ट है क्लोजिंग स्टॉक, जो कंपनी के पास क्लोजिंग स्टॉक आता है, एक साल में टोटल स्टॉक कितना बच जाता है। क्लोजिंग स्टॉक Trading Account में भी आता है और यहां पर भी आता है, इसके दो एंट्रीज बनती है दोस्तों। उसके बाद है एक्यूर्ड इनकम। एक्यूर्ड इनकम यानी कंपनी ने इनकम बनाया है लेकिन उसके पैसे अभी तक नहीं मिले। फॉर एग्जांपल के तौर पर कंपनी ने गुड्स बेचे हैं लेकिन क्रेडिट पे गुड्स बेचे हैं, अभी उसके पैसे आने हैं तो कितने पैसे आने हैं वो आप Balance Sheet में लिख दीजिए दोस्तों। उसके बाद प्रीपेड एक्सपेंसेस। प्रीपेड एक्सपेंसेस यानी ऐसे एक्सपेंसेस जो कंपनी ने एडवांस में ही पे कर दिए। फॉर एग्जाम्पल रेंट पे करना होता है या तो फिर सैलरी पे करने होते हैं, एडवांस में ही पे कर दिए समझो, सो प्रीपेड एक्सपेंसेस में आ गया दोस्तों। उसका सन्ड्री डेप्टर्स, सन्ड्री डेप्टर्स यानी कस्टमर्स को उधारी पे गुड्स बेचे हैं तो कस्टमर के पास से पैसे आने हैं, वो सारा सन्ड्री डेप्टर्स में आ जाएगा दोस्तों। उसके बाद बिल्स रिसीवेबल, कंपनी ने किसी को उधारी पे पैसे दिए हैं बिल्स इशू करके, सो पैसे आने हैं कंपनी को, आने हैं तो वो भी सारे एसेट्स में आएंगे दोस्तों। उसके बाद कैश एट बैंक, बैंक में टोटल कंपनी का कितना पैसा बचा है वो सारा आप लिख दीजिए, और कंपनी के पास इन हैंड कितना पैसा है, कंपनी में कितना पैसा है वो सारा आप लिख दीजिए दोस्तों। सो दोनों साइड के अमाउंट जो है वो दोनों साइड के अमाउंट्स में पूरा लिख दीजिए और दोनों साइड के अमाउंट्स आप कैलकुलेट कर लीजिए। पहले लायबिलिटीज का कर लीजिए, उसके बाद असेट्स का लिख लीजिए। अगर आपका लायबिलिटी साइड और एसेट्स का साइड का अमाउंट दोनों सेम आना चाहिए, हमेशा याद रख लीजिए लायबिलिटीज के और एसेट्स के अमाउंट्स हमेशा सेम आना चाहिए। अगर सेम आया तो समझ लीजिए जो पूरे आप अकाउंट्स बना रहे हो वो राइट है, अगर सेम नहीं आया तो समझ लीजिए आप कुछ तो कुछ मिस्टेक कर रहे हो। क्यों मिस्टेक कर रहे हो? Trading Account का ग्रॉस प्रॉफिट या तो फिर gross loss profit and loss account में ट्रांसफर होता है, Profit and Loss Account का नेट प्रॉफिट है तो फिर नेट लॉस Balance Sheet में ट्रांसफर होता है। तो अगर आपका लायबिलिटीज और एसेट्स अगर टैली हो रहे हैं तो समझ लीजिए आपका ट्रेडिंग एंड पीएनएल एंड आपका Balance Sheet सही है। अगर टैली नहीं हो रहे तो समझ लीजिए आप कहां तो कहां आपने गड़बड़ किया है। सो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आज की इस वीडियो में हमने डिटेल पूरा Format देख लिया दोस्तों नॉन मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज का। कल की वीडियो से हम हमारे बड़े प्रॉब्लम स्टार्ट कर देंगे दोस्तों। सो हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों, आगे हम आपको ऐसे ही आपके वीडियोस देखने को मिलेंगे। और एक बात, मैं Financial Accounting के CLASSES स्टार्ट कर दिया था, जिसके प्लेलिस्ट का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, जहां पर आपको एक ही जगह पर सारी CLASSES आपको Financial Accounting की मिल जाएंगी दोस्तों। और trading account and profit and loss account के जो भी Format मैंने डिटेल में पढ़ाए हैं उसके भी लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा, एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। अगर हमारा आज का वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने सारे फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा दोस्तों। Thank you so much.